दोस्तों तीसरा और फाइनल ओडीआई मैच खेला जाने वाला है आयरलैंड और बांग्लादेश के बीच में। अब ये जो मैच जीतेगा दोस्तों वो सीरीज विन कर जाएगा। सीरीज विन तो नहीं कर पाएगा दोस्तों, क्योंकि अगर आयरलैंड ये मैच विन करती है तो सीरीज ड्रॉ होगी, और अगर बांग्लादेश ये सीरीज ये मैच विन करती है तो सीरीज इनके नाम पे हो जाएगी, क्योंकि एक मैच इनका नो रिजल्ट वाला रहा है, लास्ट मैच बांग्लादेश ने विन करा है। तो ये मैच दोस्तों आयरलैंड को अगर बराबर करना है तो इनको विन करना काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा। इसके अलावा दोस्तों पिछला जो मैच अपना गया था स्मॉल लीग में काफ़ी शानदार विनिंग रही थी, क्योंकि अपनी टीम में था जॉर्ज डॉकरेल, जिसको किसी ने भी ट्राई नहीं करा था। अपन ने दोस्तों थोड़ी सी रिस्क ली थी, पॉल स्टीलिंग की जगह पे इनको पिक करा था और इन्होंने दोस्तों 170 प्लस स्कोर पॉइंट दिलाए थे dream eleven में। तो दोस्तों इस तरीके से आज के वीडियो में भी कौन कौन से इंपॉर्टेंट प्लेयर रहेंगे मैं आपको बताऊंगा, वीडियो पूरा देखना। ग्रैंड लीग के कैप्टन ऑप्शन भी बताने वाला हूँ और स्मॉल लीग में कौन से सेफ कैप्टन ऑप्शन रहने वाले हैं वो भी इस वीडियो में आपको पता पड़ेगा। तो वीडियो को स्किप बिल्कुल मत करिएगा, पूरा जरूर देख लीजिएगा, क्योंकि कम टाइम का रहेगा तो आप लोगों को समझ में भी आएगा और दोस्तों ग्रैंड लीग के हिसाब से कुछ इंपॉर्टेंट टिप्स भी आपको पता पड़ जाएगी इस वीडियो में। मैच जो खेला जाने वाला है सेम ग्राउंड पे खेला जाने वाला है, जहां पर अभी तक दो मैचेस खेले गए हैं दोस्तों। यहां पर पहले बैटिंग करने वाली टीमों को थोड़ा सा एडवांटेज ज़्यादा रहता है। इसके अलावा दोस्तों यहां पर अभी जो दो मैचेस हुए इनकी परफॉर्मेंस देखोगे तो पेसर्स को काफ़ी ज़्यादा मदद मिलती है इस वेन्यू पे, स्पिनरों को ज़्यादा मदद नहीं मिलती है। पेसर्स के लिए वेन्यू काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल रहती है। सेकंड इनिंग में ज़रूर थोड़ी बहुत हेल्प मिलने लग जाती है स्पिनरों को, लेकिन फर्स्ट इनिंग में दोस्तों पेसर्स के लिए काफ़ी ज़्यादा तगड़ी ये वेन्यू रहती है। और इनिशियल में दोस्तों क्या होता है, बॉलर को जो अच्छा स्टार्ट मिलता है, बाउंस भी अच्छी होती है, साथ ही साथ दोस्तों बॉल जो है स्विंग भी अच्छी होती है। इस कारण से दोस्तों मैंने लास्ट में क्या होता पॉल स्टीलिंग पे रिस्क ले ली थी, मुझे नहीं लग रहा था कि खेल पाएंगे वो, इसलिए मैंने मिडिल ऑर्डर के प्लेयर जॉर्ज डॉकरेल को अपनी टीम में जगह दी थी, जो कि अपने लिए काफ़ी ज़्यादा बेहतरीन फैसला साबित हुआ था। दोस्तों इस वेन्यू पे दोस्तों ज़्यादा मैचेस नहीं खेलेगा, ये दो मैच सबसे रिसेंट है। इसके पहले दोस्तों उन्नीस सौ निन्यानवे में मैच खेला गया था ओडीआई का। तो यहाँ पर मैंने क्या करा दोस्तों, यहाँ पर मैंने जो रिसेंटली टी ट्वेंटी मैचेस खेले गए थे डोमेस्टिक, उनके मैंने स्टेट लिख लिख रखे हैं। ये इसेक्स का होम ग्राउंड है और आप यहाँ पर ये सारे मैचेस देखोगे तो आपको एक चीज़ समझ में आएगी कि रन यहाँ पर अच्छे खासे देखने को मिलते हैं और पेसर्स के लिए वेन्यू ज़्यादा अच्छी रहती है। तो ये चीज़ ध्यान रखना, बैटिंग फ्रेंडली टीम आप बना सकते हो और पेसर्स को अपनी टीम में मौका ज़्यादा दे सकते हो। हेड टू हेड रिकॉर्ड देखोगे, चौदह हेड टू हेड में दोस्तों बांग्लादेश ने दस जीते हैं, दो मैच आयरलैंड ने भी विन करे हैं और इन दोनों टीमों के बीच में दोस्तों ड्रॉ भी हो चुके हैं तीन मैच, ड्रॉ यानी कि नो रिजल्ट वाले भी तीन मैच निकल चुके हैं। स्मॉल लीग में दोस्तों सबसे बेस्ट जो कैप्टन ऑप्शन रहेंगे वो साकिब अल हसन ही रहने वाले हैं, क्योंकि दोस्तों बेहतरीन बल्लेबाजी और गेंदबाजी में भी पूरे ओवर डालते हैं, तो अच्छे सबसे सेफेस्ट पिक रहने वाले हैं स्मॉल लीग में कैप्टन के लिए। इसके अलावा हैरी टेक्टर को भी आप ट्राई कर सकते हो, क्योंकि इनका फॉर्म ज़बरदस्त चल रहा है। फर्स्ट मैच में दोस्तों नॉट आउट गए थे, मैच रद्द हो गया था, और सेकंड मैच में वन फोर्टी की बेहतरीन नॉक इन्होंने खेली। तो अब इनको भी दोस्तों आप वाइस कैप्टन के रूप में ट्राई कर सकते हो, या फिर स्मॉल लीग में अगर थोड़ी सी रिस्क लेते हो तो साकिब अल हसन की जगह पर हैरी टेक्टर को भी कैप्टन बना सकते हो। और एक चीज़ ध्यान रखना, ये बॉलिंग भी कर लेते हैं, तो कभी भी बॉलिंग कर सकते हैं, इस चीज़ का भी इनके पास एक एडवांटेज रहता है दोस्तों।
ग्रैंड लीग के हिसाब से इबादत हुसैन काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेंगे, हसन महमूद इंपॉर्टेंट रहेंगे और नाजमुल हुसैन सेंटो को आप ट्राई कर सकते हो ग्रैंड लीग में एज एन कैप्टन के रूप में। इसके अलावा दोस्तों सामने वाली टीम से जॉर्ज डॉकरेल भी काफ़ी बेहतरीन फॉर्म में है, तो उनको भी आप कैप्टन के रूप में ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हो। लेकिन अब उनका पर्सनल सिलेक्शन काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाएगा कैप्टन के लिए, इस कारण से मैंने यहाँ पर उनको नहीं लिखा है। लेकिन हसन महमूद और इबादत हुसैन इन दोनों को ज़रूर ट्राई करना, ये ऐसे बॉलर जिनका हेड टू हेड में एक्सीलेंट रिकॉर्ड है दोस्तों, तो ये दोनों काफ़ी इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे ग्रैंड लीग की टीम में कैप्टन के रूप में। इसके अलावा दोस्तों बांग्लादेश की तरफ से आप लाइनअप की बात करें तो तमीम इकबाल ओपन करेंगे लिटन दास के साथ, फिर आएंगे नाजमुल हुसैन सेंटो, साकिब अल हसन, टी हृदय आएंगे, मुशफिकुर रहीम आएंगे, यहाँ पर मेहंदी हसन मिराज आएंगे, ताइजुल इस्लाम, इबादत हसन महमूद और शोरीफुल। इनकी तरफ से दोस्तों ओपन में बॉलिंग कर रहे हैं हसन महमूद के साथ शोरीफुल इस्लाम, उसके बाद आ रहे हैं इबादत हुसैन और फिर दोस्तों ताइजुल इस्लाम, साकिब अल हसन और मेहंदी हसन को भी कुछ ओवर की गेंदबाजी मिल रही है। पिछले मैच में तो केवल दो ही ओवर की उन्होंने गेंदबाजी करी थी। स्पिनरों को मदद कम है दोस्तों, स्पेशली फर्स्ट इनिंग में काफ़ी कम मदद मिलती है, तो साकिब अल हसन, मेहंदी हसन, ताइजुल इस्लाम इनको ज़्यादा विकेट आप एक्सपेक्ट मत कीजिएगा फर्स्ट इनिंग में। फर्स्ट इनिंग में कौन कौन से इंपॉर्टेंट रहेंगे, इबादत हसन और शोरीफुल इस्लाम, तो इनको आप ग्रैंड लीग में ज़रूर कैप्टन ट्राई कर लेना अगर दोस्तों फर्स्ट इनिंग में इनकी टीम बॉलिंग करती है, ठीक है। तो ये फर्स्ट इनिंग में कैप्टन के लायक प्लेयर रहेंगे और सेकंड इनिंग में भी आप चाहो तो इनको कैप्टन जरूर ट्राई कर सकते हो। इसके अलावा दोस्तों लास्ट मैच में क्या होता है, नाजमुल हुसैन सेंटो ने भी एक सौ सत्तर, एक सौ सत्रह रन बनाए, शतक मार के आ रहे थे और पहले मैच में भी अगर आपने इनकी बैटिंग देखी होगी तो काफ़ी अच्छी बैटिंग कर रहे थे, काफ़ी बेहतरीन हिट कर रहे थे और ये जो आउट हुए थे दोस्तों वो भी काफ़ी बेहतरीन इन्होंने शॉट मारा था, लेकिन प्लेयर वहाँ पर मौजूद था जिसने दोस्तों एक बहुत तेज़ी वाला शॉट को कैच करा और इनको आउट करा था, वरना दोस्तों वो डेफिनेटली फोर होने वाला था, बेहतरीन इनका शॉट रहा था, गलती से फर्स्ट मैच में भी आउट हुए थे। तो काफ़ी तगड़े फॉर्म में है, ग्रैंड लीग और स्मॉल लीग में इनको बिल्कुल लेके चलना, कैप्टन भी आप ट्राई कर सकते हो। एक और चीज़ ध्यान रखना दोस्तों, लास्ट मैच है, फाइनल मैच है, इसमें अनएक्सपेक्टेड हो सकता है, हाई चांसेस रहते हैं जो थर्ड मैच रहता है, तो उसमें दोस्तों आप क्या कर सकते हो, आप ऐसे प्लेयरों को ड्रॉप कर सकते हो जिनका पर्सनल सिलेक्शन हाई रहने वाला है, जैसे कि नाजमुल हुसैन सेंटो को ग्रैंड लीग के हिसाब से बता रहा हूँ, स्मॉल लीग में ये रिस्क मत कीजिएगा। ग्रैंड लीग में कुछ ही टीम, यानी कि अगर दस टीम बना रहे हो तो तीन ऐसी टीम बना सकते हो जो कि हाईली रिस्की रहेगी। तो हाईली रिस्की में दोस्तों आप कुछ इंपॉर्टेंट प्लेयरों को ड्रॉप करके जो नहीं अभी तक परफॉर्म कर पाए उनको ले सकते हो, जैसे कि इन दो को ड्रॉप कर सकते हो, मुशफिकुर रहीम को ड्रॉप कर सकते हो। यहाँ से दोस्तों इन शोरीफुल इस्लाम पर रिस्क ले सकते हो, लेकिन ये इबादत और हसन महमूदी दोनों काफ़ी इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे, स्पेशली इबादत हुसैन दोस्तों। ताइजुल इस्लाम भी इंपॉर्टेंट रहेंगे, मेहंदी हसन मिराज भी काफ़ी तगड़े बॉलर हैं और ये भी grand league point of view से काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेंगे। तमीम इकबाल, लिटन दास, इनको भी जीएल में आप लेके चल सकते हो, क्योंकि अभी तक इनकी तरफ से परफॉर्मेंस नहीं आई तो ग्रैंड लीग में अब इनको कम लोग लेंगे, तो इनको आप ग्रैंड लीगों में ट्राई कर सकते हो। बाकी इन प्लेयरों पर ज़रूर रिस्क लेके चलना अगर ग्रैंड लीग खेल रहे हो तो, तो ये चीज़ ध्यान रखना है आपको। स्पेशली ये तीन और ये चार ऐसे प्लेयर रहेंगे जिन पे ग्रैंड लीग में आज आपको रिस्क लेके चलना है। आ, दस में से दो या तीन टीमों में आप ऐसा कर सकते हो दोस्तों।
बाकी दोस्तों यहाँ पर फुल स्क्वाड डिटेल मैंने लिख रखी है, हेड टू हेड और वेन्यू में क्या रिकॉर्ड है। हालांकि दोस्तों वेन्यू का मैंने अपडेट नहीं करा है, लास्ट मैच का इसमें स्कोर कार्ड मैंने अपडेट नहीं करा है, तो ये चीज़ ध्यान रखना। आ, थोड़ा सा पुराना ही है फर्स्ट मैच के हिसाब से, तो ये चीज़ आप थोड़ा सा देख लीजिएगा दोस्तों। इनके सारे के सारे फिर भी मैंने रिकॉर्ड लिख रखे हैं, head to head overall ODI में क्या परफॉर्मेंस है वो यहाँ पर मेंशन है। तो वीडियो को पॉज करके आप यहाँ पर इनके स्टेट्स देख सकते हो और रिसेंटली फॉर्म क्या चल रहा है दोस्तों सीरीज स्टार्ट होने के पहले का वो भी यहाँ पर आप देख सकते हो। आयरलैंड की तरफ से बात करेंगे तो आयरलैंड की तरफ से दोस्तों पॉल स्टीलिंग पे विशेष रूप से आपको ध्यान रखना है। लास्ट मैच में जीरो पे आउट होकर आ रहे हैं। अब ये जो रहेंगे अपने लिए ग्रैंड लीग में बहुत इंपॉर्टेंट पिक बन गए हैं दोस्तों। तो जीएल खेल रहे हो तो एक टीम में कैप्टन जरूर बना देना। इसके अलावा दोस्तों स्टेफन डोहेनी ठीक प्लेयर है, इतने कोई खास रिकॉर्ड नहीं रखते और इतने कंसिस्टेंट भी नहीं है। बलबीर ने ज़रूर अच्छे प्लेयर है, टीम के कैप्टन है और टिक के खेल लेते हैं। हालांकि रिसेंटली इतने अच्छा फॉर्म इनका नहीं चल रहा है। हैरी टेक्टर काफ़ी तगड़े फॉर्म में है तो स्मॉल लीग में तो मस्ट have रहेंगे। ग्रैंड लीग में आप इन पे आज रिस्क लेके चल सकते हो। ज़्यादा टीमों में नहीं, दस टीम बना रहे हो तो दो से तीन टीम ऐसी बना सकते हो जिन पे आज आप इनको ड्रॉप कर सकते हो। लॉर्गन टकर काफ़ी अच्छे प्लेयर है दोस्तों, लास्ट इसमें आउट हो गए, लेकिन ये ऐसे प्लेयर है जब अनएक्सपेक्टेड मैचेस रहते हैं तो ये काफ़ी बेहतरीन परफॉर्मेंस दे जाते हैं। तो ध्यान रखना इनका पर्सनल सिलेक्शन कम है, ग्रैंड लीग में अच्छे ऑप्शन रहेंगे और इनको कैप्टन भी आप बना सकते हो। इनके पास कैचेस और स्टंपिंग का एक एक्स्ट्रा एडवांटेज रहता है क्योंकि विकेट कीपिंग करते हुए दिखते हैं। आज के मैच में दोस्तों जॉर्ज डॉकरेल पे भी आप रिस्क लीजिएगा ग्रैंड लीग की टीमों में, लेकिन स्मॉल लीग में इंपॉर्टेंट रहेंगे। इसके अलावा कर्टिस कैम्पर अच्छे हैं, इनको बिल्कुल लेके चल सकते हो, बैटिंग बॉलिंग दोनों से परफॉर्मेंस देते हैं। मार्क डायर में दोस्तों इंपॉर्टेंट पिक रहते हैं। एंडी मैकब्रिन को जीएल में एक आध टीम में ट्राई कर सकते हो, स्पिनर है, इतने ज़्यादा इनको मौका भी बॉलिंग में नहीं मिल रहा है। ग्राहम हुबे काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेंगे, ग्रैंड लीग खेल रहा हूँ, एक टीम में जरूर कैप्टन बनाना, इनके हेड टू हेड में एक्सीलेंट रिकॉर्ड है दोस्तों। और जोशुआ लिटिल भी अच्छे ऑप्शन रहते हैं ग्रैंड लीग में कैप्टन के लिए। अब एक और चीज़ दोस्तों ध्यान रखना, अगर इनकी फर्स्ट बॉलिंग आती है तो इनकी तरफ से ये तीन मेन पेसर रहने वाले हैं और इनको डेथ और ओपन का भी एडवांटेज रहता है। तो फर्स्ट इनिंग में अगर बॉलिंग करती है तो Mark Adair, Graham Hobe, Joshua Little, ये तीनों अच्छे ऑप्शन रहेंगे ग्रैंड लीग में कैप्टनसी के लिए। इसके अलावा ग्रैंड लीग में इन प्लेयरों पर ज़रूर रिस्क लेना, अगर आप जीएल खेल रहे हो हाई रिस्क की टीम बनाना, इसमें आपकी टीम में हैरी टेक्टर पे आप रिस्क ले सकते हो आज के मैच में, जॉर्ज डॉकरेल पे ले सकते हो, इसके अलावा मार्क अडायर दोस्तों, और ये तीन ऐसे प्लेयर रहेंगे जिनको आज आप रिस्क लेके टीम बना सकते हो। और मोस्ट ऑफ द टाइम मैंने नोटिस करा है कि जो प्लेयर अच्छा खेल जाता है वो नेक्स्ट मैच में बुरी तरीके से फ्लॉप होता है, और जो प्लेयर दोस्तों फ्लॉप जाता है, जीरो पे आउट होता है, वो नेक्स्ट मैच में बड़ी नोक खेल के आता है। तो ध्यान रखना ये प्लेयर इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं, Stephen Doheny, Andy Balbirnie, Paul Stirling, Lorcan Tucker यहाँ से grand league point of view से, कर्टिस कैम्पर सेफ है तो इनको बिल्कुल लेके चल सकते हो। यहाँ पर ग्राहम हुबे, जोशुआ लिटिल, ये भी सेफ प्लेयर की कैटेगरी में आते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने आपको कुछ इंपॉर्टेंट प्लेयर्स बताए जिन पे आप ग्रैंड लीग में रिस्क ले सकते हो और जिनको दोस्तों ग्रैंड लीग में ज़रूर ट्राई कर सकते हो। तो ये चीज़ें ध्यान रखना काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाली है। मैं भी दोस्तों इस मैच में बीस टीमों के साथ ग्रैंड लीग खेलने वाला हूँ और यही चीज़ जो आपको मैंने बताई है वही फॉलो करके अपनी टीम और क्रिएट करूँगा।
अब देखते हैं मेरी कल की क्या रैंक बनती है, ग्रैंड लीग लगती है नहीं लगती है, जो भी रहेगा मैं आपको अपडेट ज़रूर दे दूंगा। Telegram चैनल पर ज़रूर जुड़ जाना फाइनल अपडेट के लिए। हो सका तो मैं अपनी दो ग्रैंड लीग की टीम भी आपको Telegram पे पोस्ट कर दूंगा दोस्तों, और स्मॉल लीग की भी टीम आपको Telegram पे मिल जाएगी। इसके अलावा यहाँ पर आप आयरलैंड के प्लेयरों के स्टेट्स देख सकते हो। थोड़े से लास्ट मैचेस के अपडेटेड नहीं है, एक दो मैच के, इसके पहले के इनके सारे के सारे स्टेट्स लिख रखे हैं दोस्तों। हेड टू हेड वेन्यू और रिसेंट फॉर्म प्लस ओडीआई में ओवरऑल क्या इनका करियर रिकॉर्ड चलता है। प्लेयर्स बैटल देख सकते हो दोस्तों, ये भी थोड़ा सा अपडेटेड नहीं है, लास्ट मैच का इसमें मैंने इंक्लूड नहीं करा है, बट इसके पहले का आप यहाँ पर देख सकते हो। दोस्तों ये बेस्ट टीम है स्मॉल लीग की, ऐसे प्लेयर हैं जो कि most of the time perform करते हैं, प्लस रिसेंट इनका फॉर्म भी ज़बरदस्त चल रहा है। इसमें कैप्टन के लिए सबसे सेफ ऑप्शन ये रहने वाले हैं। इसके अलावा हैरी टेक्टर को आप वाइस कैप कर सकते हो, कैंपर भी अच्छे ऑप्शन है और अभी recently Josh Dockrell batting bowling दोनों कर रहे हैं, तो इनका भी फॉर्म ज़बरदस्त चल रहा है दोस्तों। तो ये कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट प्लेयर है जो कि बेस्ट प्लेयर आप बोल सकते हो स्मॉल लीग टीम के लिए दोस्तों। इनको आपकी टीम में ज़रूर रखना अगर आप सेफ खेलना चाहते हो तो। ग्रैंड लीग के हिसाब से कुछ डिफरेंशियल प्लेयर आपको बता देता हूँ दोस्तों। ये ऐसे सात प्लेयर है जिनको ग्रैंड लीग में आप ज़रूर ट्राई करना, क्योंकि ये बहुत बेहतरीन परफॉर्मर है। अभी तक परफॉर्मेंस आई नहीं है इनकी तरफ से, लेकिन कभी भी दोस्तों इनकी तरफ से अच्छी नोक आ सकती है। स्पेशली इबादत हुसैन, यहाँ पर ताइजुल इस्लाम स्पिनर है, लेकिन अच्छा परफॉर्मेंस दे सकते हैं। मेहंदी हसन मिराज बैटिंग बॉलिंग दोनों कर सकते हैं, ध्यान रखना काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अभी तक परफॉर्मेंस नहीं आई, पर्सनल सिलेक्शन काफ़ी कम है। ग्राहम हुबे पे विशेष रूप से ध्यान रखना, ये भी काफ़ी तगड़े बॉलर हैं, विकेट लेके जाते हैं। पॉल स्टीलिंग लास्ट में जीरो पे आउट हो रहे हैं, तो इन पर विशेष रूप से आपको ध्यान रखना है। लिटन दास और लोरकन टकर, लोरकन टकर फिर ग्रैंड लीग में काफ़ी डिफरेंशियल रहेंगे, पर्सनल सिलेक्शन काफ़ी ज़्यादा इनका अब लो जा चुका है दोस्तों। अब ये जो छः प्लेयर हैं दोस्तों, ये ऐसे प्लेयर हैं जिन पे आज आप ग्रैंड लीग पे ज़रूर रिस्क लेना। ज़्यादा टीमों में नहीं, दस टीम बना रहे हो तो दो से तीन टीम ऐसी ज़रूर रखना जिनमें आपकी टीम में इनको आप ड्रॉप कर सकते हो, ठीक है। स्पेशली विशेष रूप से दोस्तों नाजमुल हुसैन सेंटो, यहाँ पर हैरी टेक्टर, जॉर्ज डॉकरेल, इन तीनों को तो ज़रूर ड्रॉप करना। इन तीनों का पर्सनल सिलेक्शन काफ़ी हाई है और अभी तक परफॉर्मेंस भी लास्ट इसमें दे के आ रहे हैं, तो इन तीनों पे आज आपको रिस्क लेना है ग्रैंड लीग में। साकिब अल हसन का इसलिए नहीं बोल रहा हूँ क्योंकि परफॉर्मर है और अभी तक इनकी तरफ से परफॉर्मेंस आई भी नहीं है और इस मैच में हो सकता है कि अच्छी परफॉर्मेंस ये दे दे दोस्तों। मार्क अडायर पे भी आप बिल्कुल रिस्क लेना, ये चार तो ऐसे प्लेयर रहेंगे जिन पे मस्टली रिस्क आपको लेके चलना है। इसके अलावा मुस्तफ़िकुर रहीम पे भी आप रिस्क ले सकते हो आज के मैच में ग्रैंड लीग की मैचेस टीमों में दोस्तों। मैं भी अपनी दस, बीस टीम बनाने वाला हूँ, उन टीमों में दोस्तों कुछ टीम ऐसी रहेगी जिनमें ये प्लेयर बिल्कुल भी नहीं रहने वाले हैं, इनकी जगह डिफरेंशियल प्लेयर रहेंगे। वो कौन कौन से डिफरेंशियल रहेंगे ऑलरेडी आपको वीडियो में बता चुका हूँ दोस्तों। वीडियो अच्छा लगा हो तो आप वीडियो को लाइक करे बिना मत जाइएगा, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, बेल आइकन जरूर प्रेस करना ताकि वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें दोस्तों। इसके अलावा दोस्तों यूट्यूब Telegram चैनल को जरूर ज्वाइन कर लेना ताकि फाइनल अपडेट मैं आपको दे सकूं और आपको दो ग्रैंड लीग की टीम दे सकूं और आपको कुछ उससे आइडिया लग सके कि किस तरीके से आप अपनी खुद की मल्टीपल टीम क्रिएट कर सको।